तो दोस्तों, कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि 48 इंडियन PSUs को इंडियन गवर्नमेंट ने सिलेक्ट किया है फॉर द डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और अब रिपोर्ट सामने निकल के आ रही है कि इसमें से दो PSUs को डेडिकेटेड सिलेक्ट किया गया है फॉर द semiconductor manufacturing. So Bharat सरकार का ये आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक बहुत बड़ा स्टेप होने वाला है, क्योंकि electronics और semiconductor की जरूरत डिफेंस में हर एक छोटी बड़ी जगह पर यूज़ की जाती है, चाहे वो ड्रोन्स हों, अलग अलग प्रकार के फाइटर जेट हों, मिसाइल्स हों या फिर कोई भी वेपन्स, उन सभी में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट का यूज़ किया जाता है और उस इलेक्ट्रॉनिक सर्किट की मदद से ही उस वेपन के ऑपरेशंस को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन अभी तक भारत में बड़े पैमाने पर ये electronics इंपोर्ट किया जा रहा है और ऐसे में कोई भी देश इस electronics से हमारा डेटा बड़ी आसानी से चुरा सकता है। लेकिन अब इसी निर्भरता को खत्म करने के लिए भारत सरकार ने दो PSUs को सिलेक्ट किया है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, यहाँ पर दो PSUs को सिलेक्ट किया गया है फॉर द electronics मैन्युफैक्चरिंग, जहाँ पर Dholera स्मार्ट सिटी में एक नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाई जाएगी, जहाँ पर स्पेशली डिफेंस के लिए electronics मैन्युफैक्चर होंगे। साथ ही में पार्टिसिपेट करने वाले PSUs को PLI स्कीम का भी फायदा दिया जाएगा ताकि उनका प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा किया जा सके। वहीं बात की जाए इसकी शुरुआत की तो 2015 में भारत ने रक्षा, अंतरिक्ष और परमाणु ऊर्जा के लिए मेड इन India चिप के मैन्युफैक्चरिंग को अनिवार्य बनाने के ऊपर प्रस्ताव रखा था, लेकिन उसके बाद इसमें काफी ज्यादा डिले हुआ और अब फाइनली यहाँ पर दो PSUs को सिलेक्ट किया गया है। PSUs का क्या नाम है एग्जैक्टली यहाँ पर रिवील नहीं किया गया है, बट रिपोर्ट जेन्युइन है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहीं रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये निर्भरता दिन प्रतिदिन भारत की बढ़ती जा रही है, जिससे बहुत सारा सेंसिटिव डेटा दूसरी कंपनियों के पास पहुंच सकता है बड़ी आसानी से, और साथ ही साथ वो थर्ड क्वालिटी या लोकल पार्ट्स को भी सप्लाई कर सकते हैं, जिसकी वजह से एक्यूरेट टाइम, यानी कि अगर कोई वॉर छिड़ा हुआ है, अगर वो वेपन सही से काम नहीं किया तो भी हमें भारी नुकसान हो सकता है। तो इस निर्भरता से हमें दो बहुत बड़े नुकसान हो सकते हैं, जिसके लिए फाइनली इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया है। वहीं माना यह भी जा रहा है कि इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो भारत electronics लिमिटेड का हो सकता है, और दूसरी कौन सी कंपनी है इसके बारे में आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।